हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स। एक बार फिर से आप सबका आपकी अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रुचि में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त अंजू और आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूं फ्रेंड्स। आज की वीडियो में हम आपको malai se ghee निकालना बताने बताएंगे कि malai se ghee आप कैसे निकाल सकते हैं, वो भी बड़े ही आसानी से। तो देखिए, ये हमने मलाई इकट्ठी की थी, ये हमारी पाँच छः दिन की मलाई थी, तो ये हमने इकट्ठे करके रखी है और इससे आज हम घी निकालेंगे। तो ये देखिए, हमने एक घंटा पहले फ्रिज से बाहर मलाई को निकाल के रख लिया था ताकि हमारी मलाई थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए, हमारी मलाई सॉफ्ट हो चुकी है, एक घंटा हो चुका है। तो अब हम इसको चम्मच की मदद से अच्छे से फेंट लेंगे, मिक्स करेंगे एक में। तो जब हम मिक्स करेंगे तो ये हमारा मक्खन निकल आएगा। तो ये बहुत ही आसान है, इसको करने में ज़्यादा देर नहीं लगती है, बहुत जल्दी मक्खन ऊपर आ जाता है। तो आप देखिए फ्रेंड्स, हम किस तरह से कर रहे हैं, बहुत ही आसान तरीके से हम आपको घी निकालना बताएंगे। आप हमारे वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। तो ये देखिए, हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अगर आप ठंडियों में घी निकाल रहे हैं तो आप नॉर्मल पानी का यूज़ करें और अगर आप गर्मी में निकाल रहे हैं तो आप फ्रिज का ठंडा पानी डालकर मक्खन निकालें। तो ये पहले हम मक्खन निकाल रहे हैं मलाई से, तो बहुत जल्द हो जाएगा ये। इसे करना बहुत ज़्यादा आसान है। तो ये देखिए, हम जल्दी जल्दी से इसको मिक्स कर रहे हैं और इस तरह हम मिक्स करते जाएंगे और थोड़ी देर के बाद देखेंगे कि हमारा सारा मक्खन ऊपर की ओर आ चुका है। ये देखिए, हमारे मक्खन की गांठें हमें दिखाई देने लगी हैं। तो अब हम किसी दूसरे बर्तन में हम इस मक्खन को निकाल लेंगे। तो ये हम कढ़ाई ले रहे हैं जिसमें हम घी पकाएंगे, मक्खन को पकाएंगे। तो हमने दूसरी कढ़ाई भी ले रखी है। आप जब भी malai se ghee nikale तो बड़े बर्तन का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि छोटे बर्तन में ये नहीं हो पाएगा, तो इसलिए बड़े बर्तन का ही इस्तेमाल करें। तो हमने एक बड़ी कढ़ाई में पहले मक्खन निकाला है और दूसरी कढ़ाई से कढ़ाई में हम घी पकाएंगे। तो ये देखिए, हम जितना हमारा मक्खन ऊपर ऊपर आ चुका था तो वो सारा मक्खन हम दूसरी कढ़ाई में निकाल रहे हैं और वही कढ़ाई हम गैस पे चढ़ाएंगे और उसको पकाएंगे। तो आपने देखा कि हमने सारा मक्खन निकाल लिया है घी से, और अगर चाहें आप तो इसको छन्नी से छान कर भी आप पूरा मक्खन यूज़ कर सकती हैं, और अगर नहीं तो आप इसको, ये आपका बहुत बढ़िया मट्ठा तैयार है, तो आप इसको चाहें तो पी सकती हैं, या आप खाना खाने के साथ खाना चाहें तो आप इसका यूज़ खाने में भी कर सकती हैं। तो ये हमारा बढ़िया सा मट्ठा बनकर रेडी है। तो हम मट्ठे को छानना चाहें तो छान भी लेंगे, नहीं छानेंगे तो हम ऐसे ही इसको, इसका यूज़ करेंगे। घर में सब लोग, अगर ज़्यादा लोग हैं तो थोड़ा थोड़ा सभी लोग ले लेंगे, खा लेंगे इसको। तो ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। तो ये हमने पूरा मक्खन निकाल लिया है। तो मक्खन हमारा बनकर रेडी है। अब हम गैस पर उस कढ़ाई को चढ़ा देंगे जिसमें हमने मक्खन निकाला है। तो ये देखिए हमने गैस को ऑन कर दिया है और अब हमारा मक्खन धीरे धीरे पकेगा और घी बनेगा। तो हमने गैस का फ्लेम मीडियम रखा हुआ है और इसको लगातार हम चलाते जाएंगे, धीरे धीरे से चलाते जाएंगे। फ्रेंड्स, ये हमारा गाय के घी का मक्खन है, तो हम गाय का घी बनाएंगे। तो आप चाहें तो अगर आपके यहाँ पैकेट वाला दूध आता है या भैंस का दूध आता है, कोई भी दूध आता है, तो आप ऐसे ही घी आसानी से निकाल सकती हैं। और मलाई निकालना तो आपको आता ही होगा। अगर मलाई निकालना आपको नहीं आता है तो हम आपके लिए वीडियो अपलोड करेंगे, आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, तो हम आपको मलाई निकालना भी बता देंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए हम धीरे धीरे इसको चलाते जा रहे हैं ताकि हमारा घी नीचे चिपक ना जाए। तो हम इसको लगातार चलाते जाएंगे और ये बहुत जल्द हमारा मक्खन पक जाएगा, घी बन जाएगा। तो हम इसको लगातार चलाते जा रहे हैं। अब हमारा घी निकलना शुरू हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा घी निकलने लगा है। इसी तरह हम इसको लगातार चलाते जाएंगे। तो ये हम बराबर इसको चलाएंगे ताकि ये हमारा घी चिपक ना जाए। अगर ये चिपक जाएगा तो फिर ये खाने में नहीं अच्छा लगेगा, इसलिए हमें इसको चलाते रहना है। तो देखिए हमने इसको अच्छे से पका लिया है। तो ये हमारा घी पक चुका है। हम इसको थोड़ा सा अभी और पकाएंगे, नहीं तो ये हमारा घी जो है बहुत जल्द ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए हम थोड़ा अच्छे से इसको पका लेंगे। और जब हमारा घी पक जाएगा तब हम गैस को बंद कर देंगे। ठंडा होने पर हम किसी बर्तन में अच्छे से इसको छान लेंगे। तो ये हमारा घी निकल आया है और हम इसको छन्नी से छान ले रहे हैं। देखिए हमारा आधे कटोरे के लगभग हमारा घी निकला है। तो ये हमारी मलाई पाँच छः दिन की मलाई थी, बहुत ज़्यादा दिनों की मलाई नहीं थी। तो आप देख सकते हैं कि कितने कम मलाई में और कितना ज़्यादा घी निकला है। तो आप भी इसको ट्राई ज़रूर करिए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी करिए। आप देख सकती हैं ये हमारा पूरा एक गिलास भर गया है घी से। तो हमने बहुत कम मलाई में और बहुत ज़्यादा घी निकाल लिया है। तो आप लोग इसको ट्राई ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें। फिर मिलेंगे। Thank you.